Hello friends, welcome to my channel Navu's kitchen. Friends, आज हम बनाएंगे कोकोनट का लड्डू। ये Desiccated coconut है 200 ग्राम। आप घिसा हुआ कोकोनट भी ले सकते हैं, घर पे घिस के भी ले सकते हैं। Sugar है 5 tbsp, elayichi powder है, cardamom powder 1 tbsp लेंगे और ये 1.5 लीटर Milk है, 500 ml। अभी हम चलते हैं अपना पैन में Milk डालेंगे और उसको अच्छे से फिर हम चलेंगे अपना Milk डालेंगे पैन में और उसको हम हाफ होने तक पकाएंगे, गाढ़ा होने तक उसको अच्छे से हम पकाएंगे। मैंने गैस ऑन कर दिया है, उसको लगातार अच्छे से हम चलाते रहेंगे ताकि हमारा Milk जो है वो तले में पकड़े ना। कंटिन्यू उसको चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे हम। जब हमारा Milk 20% कुक हो जाए उसमें हम ऐड करेंगे Sugar. Milk 20% कुक हो गया है, अभी हम इसमें Sugar ऐड करेंगे। ध्यान रहे आप इसको लगातार चलाते ही रहिएगा, नहीं तो फिर ये नीचे से पकड़ लेगा दूध, और जो पकड़ लेगा तो उसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। फिर हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे कंटिन्यू। Sugar ऐड करने के बाद अभी हम इसमें ऐड करेंगे cardamom Powder, elayichi powder 1 tsp। उसको भी अच्छे से हम मिला लेंगे। Milk हमारा गाढ़ा हो गया है, उसमें हम ऐड करेंगे Desiccated coconut. धीरे धीरे डालते हुए चलाएंगे अच्छे से। बाइंड, जब वो थोड़ा बाइंड ऐसा मतलब पकड़ने जैसा हो जाए कि अभी हमको लग रहा है कि वो लड्डू बनने की कंसिस्टेंसी में आ गया है, तो उसको हम गैस को ऑफ कर देंगे और थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे। पूरा ठंडा नहीं करना है, थोड़ा सा ठंडा करना है। लूक वार्म टेम्परेचर में रहे तभी वो बॉल्स अच्छे से बनेंगे लड्डू हमारे। आप देख सकते हैं लड्डू अच्छे से बन गए हैं। उसको हम फिर नारियल के जो डेसिकेटेड नारियल है उसमें हम कोट करके ऐसे सभी लड्डुओं को बना लेंगे और कोट करके रखते जाएंगे।
देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितने अच्छे लड्डू बने हैं। मैंने जैसा बताया, अगर आप ऐसे इसी प्रोसेस से बनाएंगे तो लड्डू बहुत अच्छे बनेंगे। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। और आप बताइए कमेंट करके आपको नेक्स्ट वीडियो में क्या देखना है। तब तक के लिए बाय।